Hey guys, welcome to PM Paathshaala. Guys आज हम लेकर आए हैं एक नया इंपॉर्टेंट टॉपिक गाइस, जिसमें ना बहुत सारी क्वेरीज भी आ रही थी कि मैम economics के जो macroeconomics के इंपॉर्टेंट टर्म्स होते हैं, जो आपको कई बारी करंट अफेयर्स कराते वक्त भी जब मैं बता रही होती हूँ तो आपको लगता है कि ये थोड़ी नई टर्म्स हैं, थोड़ा इसका और डिटेल डिस्कशन मिले। तो ऐसा बच्चों का बहुत ज़्यादा ध्यान आ रहा था कि मैम आप, अ, macroeconomics कराओ। तो macroeconomics की बिल्कुल देखो बेसिक किताब है हमारे पास क्लास ट्वेल्थ की NCERT. देखो बहुत सारे ना हमारे पास अवेलेबल सोर्सेज हैं NCERT के अलावा भी, बट एक जो टेक्स्ट बुक NCERT की क्योंकि गवर्नमेंट पब्लिश्ड है, इसको आप ज़रूर पढ़ो। इसमें जब अभी पढ़ते वक्त ना आपको मैं इतने सारे फैक्ट्स और इतनी इंपॉर्टेंट बातें बताऊंगी ना जो एग्जाम में वैसी की वैसी पूछी जाती है। NCERT की पूरी पूरी लाइंस उठा के पेपर्स में डाली जाती है, चाहे वो स्टेट के पीसीएस हो, चाहे वो upsc का प्रीलिम्स हो, मेंस हो। तो हमारा जो एक देखो बेसिक जो टेक्स्ट बुक्स है ना, उसको कभी अंडर एस्टिमेट मत करना जीवन में। तो जो भी लोग नया शुरू कर रहे हैं प्रिपरेशन या बहुत टाइम से कर रहे हैं, बहुत टाइम से रिवाइज नहीं किया है, तो आप रिवीजन के फॉर्म में लो। इस वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा देखो ताकि आपको पता चले कि जो बेसिक टर्म्स हैं वो क्या-क्या होती हैं macroeconomics के, और macroeconomics अपने आप में कितना वास्ट है, कैसा है, वो हम डिस्कस करने आज जा रहे हैं। क्योंकि अभी हमारी जुलाई का विजन का मैगजीन आया नहीं है, जैसे आएगा वो भी करेंगे हम, लेकिन हमारे स्टैटिक पोर्शंस पर भी कमांड हो, ताकि जब हमारे को विजन I S में करंट अफेयर्स में हमें जीडीपी एमपी पूछे, मार्केट प्राइस पे पूछे, तो हमें पता हो ये सारी चीज़ें क्या है, नेशनल इनकम की अकाउंटिंग कैसे की जाती है। ये टर्म्स के बारे में गाइस हमें ज़रूर पता होना चाहिए। वो पता कैसे चलेगा, जब हम स्टैटिक करेंगे, जब हम बेसिक पब्लिश किताबों से पढ़ेंगे, वही कोशिश है, ठीक है। तो आज जो हमारा चैप्टर है इंट्रो है। अब देखो कई बच्चे ना इंट्रो पढ़ने में बिल्कुल भी विश्वास नहीं रखते हैं, लेकिन ना हर एक चीज़ देखो, आप ना कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, आप किसी अकेडमिक पेपर को देने नहीं जा रहे हो कि चलो जी हाँ मैं बीए इकोनॉमिक ऑनर्स कर रहा हूँ तो छोड़ो इसको इंट्रो छोड़ो, इतना इतना कवर करना है, इतना आएगा पेपर में, पिछले दस साल के पेपर से पता चल रहा है, हो गया काम। यहाँ ना कॉम्पिटिशन वाला एग्जाम है, यहाँ पर आपको पता ही नहीं एग्जामिनर कहाँ पे बैठ के क्या क्वेश्चन गढ़ रहा है, समझ रहे हो। तो हर एक चीज़ आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाती है। देखो चैप्टर वन में ना जब हम microeconomics के जाते हैं तो ये सबसे पहले ना शुरुआत करता है, बहुत सारे यहाँ पर ये क्वेश्चंस देता है। ये क्वेश्चन देता है कि किसी भी सिटीज़न के लिए ब्रॉड इकोनॉमिक क्वेश्चन क्या होता है, कहीं पर प्राइस राइज कैसे करता है, प्राइस कैसे कम हो जाता है, अगर प्राइस कम या ज़्यादा हो रहा है और employment condition as a whole of the country किन किन इकॉनमी की वजह से अफेक्ट करती है, और इकॉनमी रन कैसे करती है अपने आप में, इस सारे सवालों के जवाब हमें macroeconomics देता है एनालाइज कर कर।
है ना। तो जब हम macroeconomics को पढ़ते हैं तो हमारे पास जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ आती है वो ये आती है कि aggregate output level, price level, employment level different production units में इकॉनमी का कैसा कैसा है। अब हम समझते हैं एग्रीगेट आउटपुट लेवल यानी कि टोटल प्रोडक्शन कितना हुआ, टोटल आउटपुट उसमें से कितना निकला, प्राइस का क्या लेवल था, एम्प्लॉयमेंट का क्या लेवल था इकॉनमी के अंदर, ये सारी चीज़ों की जानकारी हमें macroeconomics बड़े ही सही ढंग से देता है। इवन देखो यहाँ पर ये भी बताएगा आपको कि कोई ना मान लो एक सिंगल गुड है, ठीक है, उसको हम मान लेते हैं representative of all the goods जो इकॉनमी में प्रोड्यूस किया जा रहा है, और इस रिप्रेजेंटेटिव गुड में कितना लेवल ऑफ प्रोडक्शन आएगा, इसका कितना एवरेज प्रोडक्शन रहेगा, इसमें कितना प्राइस इसका इन्वॉल्व होगा, ये सारी चीज़ें हम इकॉनमी की इस तरह से बता देते हैं कि इकॉनमी को हम यहाँ पर याद रखना, जब भी हम macroeconomics पढ़ रहे हैं तो हम सीधी सी बात ये भी कर रहे हैं कि हम एग्रीगेट, एग्रीगेट प्रोडक्शन की बात करेंगे। हम यहाँ पर, हम यहाँ पर एग्रीगेट का मतलब होता है टोटल, टोटल प्रोडक्शन की बात होगी, यहाँ पर बात होगी एग्रीगेट डिमांड की, ठीक है, ऐसे ही एग्रीगेट सप्लाई की बात होगी। ये सारे टॉपिक्स हमें कहाँ मिलते हैं, हमें ये सब पढ़ने को मिलेगा आपका कहाँ पर, macroeconomics के अंदर, ठीक है, ये चीज़ ध्यान रखना। अच्छा, फिर यहाँ ये कह रहा है macroeconomics को अगर हम सिंपल भाषा में कहें तो हम macroeconomics से ये जान पाते हैं कि किसी भी देश का टोटल प्रोडक्शन, उसका लेवल ऑफ एम्प्लॉयमेंट और उसकी वजह से जो वेरिएबल्स होते हैं, जो एट्रीब्यूट्स होते हैं, जिसको हम वेरिएबल भी कहते हैं, यानी वेरिएबल बोले तो क्या प्राइस है या आपका इंटरेस्ट कितना है, इसके अंदर रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना है, वेज रेट क्या है, ठीक है, ये सारी चीज़ें, प्रॉफिट कितना है, ये सारी की सारी चीज़ें हमें पता चलती हैं कैसे, जब हम टोटल प्रोडक्शन की ओर ध्यान देते हैं। तो, तो यानी macroeconomics हमें इकोनॉमी एज अ होल ये बताता है कि आपके किसी एक टाइम पीरियड में कितना प्रोडक्शन हुआ है, कितना एम्प्लॉयमेंट है, कितना प्राइस बढ़ा घटा है, रेट ऑफ इंटरेस्ट कितने चल रहे हैं, वेज रेट कितना है, प्रॉफिट कितना है, ये सारा ही सब के सब चीज़ों को बताता है बड़े ही सिंप्लीफाइड तरीके से। और ये भी बताता है कि रियल कमोडिटीज़ का एक्चुअली खरीद कितनी हुई, कितना बेचा गया, ये सारा कुछ, और उसकी वजह से प्राइस, इंटरेस्ट, वेजेस पर क्या असर पड़ा, वो सारी चीज़ें बताता है। इवन ये भी बताता है कि कैसे इन्फ्लेशन इतनी तेज़ी से बढ़ रहा है। इन्फ्लेशन का मतलब क्या, प्राइस का बढ़ जाना, या एम्प्लॉयमेंट का कैसे इतना डाउन हो रही है। एम्प्लॉयमेंट डाउन होने का मतलब है कि डिप्रेशन की तरफ जा रही है इकॉनमी। अभी हमने देखो बहुत कुछ हमें सुनने को मिल रहा है कि यूएस के अंदर ऐसी चीज़ें आ सकती हैं जो रिसेशन की तरफ ले जा रही हैं।
तो जनरल डायरेक्शन इन सभी वेरिएबल्स का, यानी आप समझ लो वेरिएबल्स का मतलब यहाँ ध्यान रखना, वेरिएबल्स का मतलब यहाँ प्राइस से है, रेट ऑफ इंटरेस्ट से है, वेज रेट से है, प्रॉफिट से है। ये सारे के सारे वेरिएबल कैसे काम करते हैं, कैसे वर्क करते हैं और इकॉनमी को कैसे रन करता है। देखो अगर आप असल में देखो एग्रीगेट इकॉनमी क्या है, Macroeconomics. Macroeconomics क्या पढ़ा रही है? Macroeconomics आपको बताती है कि एक पॉइंट ऑफ टाइम में आपकी कंट्री का कितना प्रोडक्शन था, कितना एम्प्लॉयमेंट था, इन सब चीज़ों की वजह से वेरिएबल कैसे रन करते हैं, प्राइस कैसे रन कर रहा है, रेट ऑफ इंटरेस्ट कैसे काम कर रहा है, इन सभी चीज़ों के बारे में आपको पता कैसे चलता है आपके Macroeconomics की वजह से। अगर हम देखें यहाँ पर ये कहता है कि और अगर आप ध्यान से समझोगे बात को तो आपको पता चलेगा for certain purposes the interdependence और the rivalry between two sectors. आपको ये भी पता चलेगा कि आपस में भी इकॉनमी के सेक्टर्स कितने ज़्यादा जुड़े हुए हैं। अगर आप Macroeconomics को पढ़ते हो तो आपको ये भी समझ आएगा कि कैसे एग्रीकल्चर इंडस्ट्री, कैसे relationship between sectors like household sector है, बिजनेस सेक्टर है, गवर्नमेंट सेक्टर है, इन सभी को समझते हो आप। और ये भी समझ में आता है कि डेफिनेटली इकॉनमी को बेहतर करने के लिए, इकॉनमी एज अ होल पढ़ने के लिए आपको इन सभी सेक्टर्स के बारे में पता होना चाहिए। कौन कौन सा सेक्टर है? हाउस होल्ड सेक्टर है, फिर क्या है, बिजनेस सेक्टर है, गवर्नमेंट सेक्टर है, ये आपस में सारे के सारे इंटरलिंक्ड हैं, ठीक है। तो इन्हीं की वजह से हमारी इकॉनमी क्या कर रही है, रन करती है। अभी करता है कि अगर आप जैसे जैसे डिफरेंट गुड्स की तरफ देखते हो और रिप्रेजेंटेटिव गुड्स की तरफ देखते हो तो कन्वीनियंट ऑप्शन है, ठीक है ना। अब इसमें क्या होता है, फॉर एग्जांपल जो प्रोडक्शन कंडीशंस हैं एग्रीकल्चरल की, इंडस्ट्रियल कमोडिटीज़ की, बहुत डिफरेंट नेचर की होती हैं। या आप सिंगल कैटेगरी अगर आप मान लो या representative of all kind labours मान लो, इनको कैसे डिस्टिंग्विश करोगे, कैसे करोगे, टेक्नोलॉजी भी इसमें सामने आएगी। तो तीन major kind of representative of all commodities माने जाते हैं। याद रखना, रिप्रेजेंटेटिव गुड्स कितने तरह के माने जाते हैं, तीन तरह के। कौन कौन से होते हैं वो? एग्रीकल्चर गुड्स, क्या होते हैं, एग्रीकल्चरल गुड्स, उसके बाद industrial goods and services, and इसी के बाद आपका टेक्नोलॉजी आ जाती है, ये भी बड़ा ज़रूरी है। इन सभी का आपके जीवन में, यानी Macroeconomics क्या एनालाइज करने की कोशिश करती है, Macroeconomics ये एनालाइज करने की कोशिश करती है कि डिफरेंट पॉइंट ऑफ टाइम पर आउटपुट लेवल कितना रहा, प्राइस कितना रहा, एम्प्लॉयमेंट लेवल कितना रहा, ये सारे का। देखो जब अभी मैंने आपको इकोनॉमिक्स सर्वे बताया था तो इकोनॉमिक्स सर्वे में हमने पढ़ा था ना कि एग्रीकल्चर इकोनॉमी को अलग से नापा जा रहा है, मेजरमेंट किया जा रहा है, इंडस्ट्रियल इकोनॉमी को, सर्विस सेक्टर को, ये सारा का सारा हमने देखा है कि कैसे कैसे ये वर्क करता है।
इसकी सारी पिक्चर कौन बता रहा है? Macroeconomics बताता है। तो आप ये ब्रीफली कह सकते हो कि जितने भी economic agents हैं या जो इनका नेचर है, ये सारी चीज़ों को वर्कआउट कराता है। कह रहा माइक्रो का मतलब क्या? स्मॉल एजेंट, कि कंज्यूमर अपने रिस्पेक्टिव कॉम्बिनेशन को चुन रहा है। देखो एक होती है microeconomics, microeconomics भी आपने पढ़ा होगा। microeconomics का मतलब ये होता है अपनी गिवन इनकम के साथ customer best to best taste भी अपना फुलफिल कर ले, अपने कॉम्बिनेशन ऑफ गुड्स को ऑप्टिमम बना ले और मैक्सिमम प्रॉफिट प्रोड्यूसर का भी हो पाए। microeconomics में क्या होता था? microeconomics का सीधा सा मतलब है कि microeconomics आपको ये सिखाती है कि एक इंडिविजुअल अपने गिवन इनकम के साथ किस तरह की ज़िंदगी को और अच्छा कर सकता है, ठीक है। ऐसे ही प्रोड्यूसर कितना मैक्सिमम प्रॉफिट कमा सकता है कॉस्ट को ठीक ढंग से रख के, मार्केट के अकॉर्डिंग रख के, इतना ज़्यादा बढ़े भी ना कम भी ना हो। तो in other words microeconomics का स्टडी जो है वो डिमांड एंड सप्लाई पर था बेस्ड। यहाँ हम इंडिविजुअल खरीदारी, इंडिविजुअल सेलर्स को देखते हैं, अपना उसी तरह से अपना पर्सनल सेटिस्फेक्शन पूरा करते हैं। लेकिन अगर हम किसी लार्ज कंपनी में जाते हैं, वहाँ पर बहुत सारे इंटरेस्ट हैं, वहाँ बहुत सारे शेयर होल्डर्स हैं, वहाँ पर हमें कंट्री एज अ होल देखना पड़ता है, वहाँ पर हमें macroeconomics का ज़रूरत पड़ेगी। क्या ना देखो अगर छोटी छोटी कंपनी हो तो वहाँ पर तो चलो भाई कैपिटल भी कम लगाई है तो इतना फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन अगर कोई बड़ी कंपनी है, वहाँ बहुत ज़्यादा इन्वेस्टमेंट हुई है, उसकी वजह से पूरी कंट्री की इकॉनमी रन करती है, तो डेफिनेटली वहाँ पर हमें मैक्रो पॉइंट से यानी लार्ज फिनोमेना से देखना पड़ेगा, क्योंकि उस बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन की वजह से इन्फ्लेशन, अनएम्प्लॉयमेंट, ये सब कुछ बहुत मैटर करता है। तो macroeconomics में बोला गया कि हमें जनरल इक्विलिब्रियम पे रहना चाहिए। इक्विलिब्रियम का मतलब होता है कि डिमांड एंड सप्लाई का मार्केट में मिलना। जैसे this is the point of, मतलब मान लो ये डायग्राम है, ये आपका प्राइस है, ये क्वांटिटी है, ठीक है। तो अगर डिमांड और सप्लाई मिल रहे हैं, this is the curve of demand, this is the curve of supply. तो अब जैसे मानो ये जो पॉइंट है ना जहाँ पे प्राइस एंड क्वांटिटी सेम हो रहा है, जो यहाँ पे डिमांड एंड सप्लाई मिल रहे हैं, ठीक है, तो समझ जाओ यहाँ पर हमारा इक्विलिब्रियम पॉइंट। तो हमें macroeconomics कराती है, बताती है कि अगर हम इकॉनमी को एक स्टेबल रखना चाहते हैं तो स्टेबिलिटी इकॉनमी की कहाँ है, जहाँ पर उसको इक्विलिब्रियम मिलता है, यानी कि जहाँ वो इक्विलिब्रियम पर आ जाती है। अब इसी में हमने एक टर्म पढ़ी थी, क्या? Economic agent. Economic agent क्या होते हैं? इंडिविजुअल और इंस्टीट्यूशन जब इकोनॉमिक डिसीजंस लेते हैं, they can be consumer who decide what and how much to consume, कितना कंज्यूम करना है, प्रोड्यूसर्स कैसे डिसाइड करें कितना प्रोड्यूस करना है, तो गवर्नमेंट है, कॉरपोरेशंस है, इकोनॉमिक डिसीजंस हैं, कितना स्पेंड करना है, कितना इंटरेस्ट रेट रखना है, ये सारी की सारी चीज़ें economic agent होती हैं। यानी एजेंट का मतलब क्या, जो पूरी इकोनॉमी की एक्टिविटीज़ करता हो।
समझ रहे हो मेरी बात को? यानी कितना प्रोड्यूस करना है, कितना कंज्यूम हो रहा है, कितना क्रेडिट लेना है, कितना इंटरेस्ट, कितना स्पेंड करना है पैसा, कितना टैक्स रखना है, ये सारे के सारे economic agent होते हैं। देखो कितनी ही बार पूछा गया है सवाल कि फादर ऑफ मॉडर्न economics किसे कहते हैं? Adam Smith को। इन्होंने क्या कहा था? इन्होंने सजेस्ट किया था कि जहाँ बायर एंड सेलर मिलते हैं ना, हर मार्केट में मिलते हैं, तो जो वो इंटरेस्ट अपना डिसीजन लेते हैं सेल्फ इंटरेस्ट के लिए लेते हैं, तो economics will not need to think of the wealth and the welfare of the country. Economist को क्या चाहिए as a whole separately? Economist gradually discover that they look further. क्या इकोनॉमिस्ट को क्या क्या देखना होता है कि देखो मार्केट जो है डिड नॉट और कुड नॉट एग्जिस्ट, अपने आप में एग्जिस्ट नहीं करती है। Market exist but fail to produce equilibrium, ऐसी मार्केट जो इक्विलिब्रियम प्रोड्यूस ना कर पाए। Most importantly large number of situation society में had decided to pursue certain social goals भी पूरे करने होते हैं। अब बात को समझो, देखो इकोनॉमिस्ट कह रहा है कि मार्केट अपने आप में कुछ नहीं होती है, अगर वो मार्केट में डिमांड एंड सप्लाई इक्विलिब्रियम पे नहीं आ रहा है तो ये बहुत बड़ा सवाल है। इकोनॉमिस्ट को वहाँ पे जाकर अपना इन्वेस्टिगेशन करना चाहिए कि भाई ये इक्विलिब्रियम पे डिमांड एंड सप्लाई क्यों नहीं आ पा रही है। तीसरा इकोनॉमिस्ट को ये भी काम करना होता है कि पूरी सोसाइटी का भी भला करना है, उसको सोशल इकोनॉमी कहते हैं, यानी एम्प्लॉयमेंट भी देना है, एडमिनिस्ट्रेशन का भी खर्चा देखना है, जहाँ पर आपको सोशल गोल्स अनसेल्फिशली यानी प्रॉफिट नहीं देखना है वहाँ पर, उसमें भी आपको इकोनॉमिस्ट को ही फैसला लेना पड़ेगा कि इकोनॉमी को कैसे रन करा जाए और इस सब चीज़ों का आपके एग्रीगेट क्या इफ़ेक्ट पड़ रहा है, ये सारा चीज़ें टैक्सेशन, बजटरी, ये सब बनाना, ये सब काम इकोनॉमिस्ट का होता है। इकोनॉमिस्ट को आप ऐसा वैसा मत समझना, इकोनॉमिस्ट का काम खाली ये नहीं होता कि बस जी इन्फ्लेशन कंट्रोल रहे, डिमांड एंड सप्लाई कंट्रोल रहे, नहीं, इकोनॉमिस्ट का गोल इन सबसे भी ज़्यादा है। पॉलिसीज़ बनाना, मनी सप्लाई में कुछ चेंज की ज़रूरत है वो करना, rate of interest, wage, employment, इस पे चेंज करना। तो macroeconomics में मैडम स्मिथ के बारे में भी आपको पढ़ाती हूँ। macroeconomics बहुत डीप में जाके हर चीज़ का डिमांड एंड सप्लाई के फोर्सेस का एग्रीगेट इफेक्ट्स भी स्टडी करती है। अब इसी में एक व्यक्ति Adam Smith आए हैं, हमने बोला अभी कि फादर ऑफ मॉडर्न economics है। कितने ही सारे पेपर में इनकी दो किताबों के बारे में कितने मैंने पेपरों में देखा है कि पूछा हुआ है, inquiry into nature and cause of the wealth of nation किसके द्वारा लिखी गई है। इनका बहुत मेजर कॉम्प्रिहेंसिव वर्क था Adam Smith का। तो देखो ये भी इनके द्वारा जो कोटेशंस दी जाती हैं वो कितने सारे पेपर में हम देखते हैं, तो be aware about it. And he also advocated about free market economy.
अब आपको ये पता होना चाहिए फ्री मार्केट इकॉनमी क्या होती है। कई बार हमने ये शब्दों को हम अपने जब भी प्रिपेयर कर रहे होते हैं अपना विजन आईएएस का मंथली मैगजीन जब हम करते हैं तो ये सवाल कई बार आते हैं, फ्री मार्केट इकॉनमी इस तरह की चीज़ें, तो आपको पता होना चाहिए। यानी कि एक ऐसा इकोनॉमिक सिस्टम जहाँ पे सप्लाई एंड जो डिमांड है, है ना, based on supply and demand, यानी कि एक ऐसा सिस्टम जहाँ पर इकोनॉमिक सिस्टम में सप्लाई एंड डिमांड होती है, वहाँ पर गवर्नमेंट का कोई भी कंट्रोल, यहाँ गवर्नमेंट कंट्रोल बिल्कुल नहीं होता। तो समझ जाना चाहिए कि ये कैसी इकॉनमी है, फ्री मार्केट इकॉनमी है। क्या इंडियन इकॉनमी पार्शली फ्री है? याद रखना, इंडियन इकॉनमी क्या फ्री मार्केट इकॉनमी है? नहीं, इंडिया की इकॉनमी पार्शली free economy है, ये ध्यान रखना है हमें। फ्री मार्केट इकॉनमी कहो या capitalist economy कहो, ये एक ही बात होती है। यानी यहाँ पर law of supply demand regulates the production, यहाँ गवर्नमेंट का इंटरफेरेंस ना के बराबर होता है। तो ये ध्यान रखना, ये कॉन्सेप्ट किसने दिया? Adam Smith ने दिया। ये बात आपको ज़रूर पता होनी चाहिए। एक एक टर्म को आप समझ लो, इकॉनमी के एक एक टर्म को पीना आपके लिए बहुत ज़रूरी है, क्योंकि अगर नहीं पता होगा तो फिर आप ना देखो आप करंट अफेयर्स ही समझ नहीं पाओगे। इसीलिए मैंने आपको कहा ना कि बहुत ज़रूरी होता जा रहा है कि मैंने ये बहुत बच्चों का ना क्वेरीज आई कि मैम आप ये कराओ, तो मुझे भी लगा कि वाकई ये बहुत बड़ी ज़रूरत है कि आपको कराना चाहिए ये काम। अब कह रहा है कि जैसे देखो डेवलपिंग कंट्री लाइक इंडिया, यहाँ पे जो चॉइसेस हैं have to be made to remove और टू रिड्यूस अनएम्प्लॉयमेंट, है ना, और आपका एक्सेस बढ़े एजुकेशन का, प्राइमरी हेल्थ केयर का, ताकि गुड एडमिनिस्ट्रेशन भी रहे और आप अच्छे तरीके से चला पाओ। अब देखो मैक्रो इकोनॉमिक जो डिसीजंस होते हैं ना, मैक्रो इकोनॉमिक पॉलिसी कौन बनाता है हमारे देश में, बताओ? हमारे देश में आरबीआई है इसके पीछे। ऐसे ही मार्केट को संभालने के लिए हमारे देश में security exchange board of India, जिसको हम सेबी कहते हैं, वो है। ये क्यों करना पड़ा हमें, डिफाइन करना पड़ा हर तरह से हमें, ताकि हम कॉन्स्टिट्यूशन में economic agent को हम पता है कैसा मानते हैं कि प्राइवेट प्रॉफिट तो हो पर वेलफेयर भी साथ में हो, ये दोनों बड़ा इंपॉर्टेंट काम है। Secondly, what do the macroeconomic decision maker try to do, ये क्या करना चाहते हैं? They often have to go beyond economic objectives and try to direct the deployment of economic resources. ये करना बहुत ज़रूरी है। उसके बाद आखिर macroeconomics की जो ब्रांचेज आई ये कहाँ से आई, इसके पीछे कीन्स हैं, ये बहुत ज़बरदस्त व्यक्ति हैं, बहुत ब्रिटिश इकोनॉमिस्ट है, बहुत इंटेलिजेंट थे ये। उन्होंने सेपरेट ब्रांच निकाली, किताब लिखी। ये किताब के बारे में हज़ार बार पूछा है अलग अलग पेपर्स में, general theory of employment interest and money किसने लिखी है, याद रखना कीन्स की किताब है ये, जनरल थ्योरी ऑफ एम्प्लॉयमेंट।
इन्होंने ही बोला डोमिनेंट थिंकिंग economics की बिफोर कीन्स आई कि जितने भी लेबरर्स हैं वो रेडी टू वर्क और जिनको एम्प्लॉयमेंट मिल जाती है फैक्ट्री में फुल कैपेसिटी से ही अपने काम को भी कर रहे हैं, इस थॉट को क्लासिकल ट्रेडिशन कहते हैं। इसको जॉब मिल रही है और वो अपना काम कर रहे हैं, उतना हो गया मामला। लेकिन कीन्स कह रहे हैं कि कुछ और भी चीज़ें हैं, क्लासिकल चीज़ें तो हम खाली इतना ही सोच के चलते थे कि भाई एक बंदा है उसको काम मिल जाए, वो अपनी फुल कैपेसिटी के साथ काम करे, जी हो गया मामला सेट। तो कीन्स कह रहे हैं कि सिर्फ इतना ही नहीं होता है, ये देखो और भी किताबें इनकी देख लो, बड़ी इंपॉर्टेंट है आपके लिए ये इकोनॉमिक वॉर कॉन्सिक्वेंसेस, ये भी इनकी एक किताब है, economic consequences of the peace, ठीक है। अब इन्होंने देखो क्या हुआ, ये बड़े ना सही टाइम पर आए कीन्स। क्या हुआ, ग्रेट डिप्रेशन का टाइम चल रहा था 1929 में, और इसके सब्सिक्वेंट ईयर्स में देखने को मिला कि पूरे यूरोप के अंदर, नॉर्थ अमेरिका के अंदर आउटपुट एंड एम्प्लॉयमेंट लेवल बहुत गंदी तरह गिर रहा है और इससे दूसरी कंट्रीज़ पे इफेक्ट पड़ता है। अब आप देखो आज यूएस में रिसेशन आए, मैंने आपको कहा है यूएस अगर छीकेगा तो पूरी इकॉनमी को कोल्ड होगा। कई बार मैं आपको ये बात कहती हूँ, तो demand for goods in the market was very very low nowadays, उस टाइम पर ऐसा था। तो मैनी फैक्ट्रीज बहुत बेचारे खाली रहता था, कुछ काम ही नहीं है, सारे वर्कर को जॉब से निकाल दिया गया। यूएसए में आप समझो 1929 से 1933 का समय, अब यकीन मानोगे अनएम्प्लॉयमेंट रेट 3 से 25% बढ़ गया था। इतना ख़राब अनएम्प्लॉयमेंट रेट का मतलब है कि number of person who are not working, और वो बेचारे जॉब्स ढूंढ रहे हैं टोटल नंबर ऑफ लोगों पे दिखाकर। तो आप समझो उसी पीरियड में एग्रीगेट आउटपुट सोचो इनका 33% गिर गया। अब सोचो अगर मान लो यहीं से क्वेश्चन आ जाए, आपको पता ही नहीं है, आपने पढ़ा ही नहीं है NCERT की किताब, अब ये चीज़ें कहीं नहीं लिखी हुई हैं, NCERT को इसलिए कैरी करना बहुत ज़रूरी है। और ये सारे इवेंट से इकोनॉमिस्ट ने सोचा कि इकॉनमी तो हमें नए वे में चलानी ही पड़ेगी। यहीं पर आए कीन्स, इन्होंने कमाल कर दिया। इनकी पूरी अप्रोच थी कि इकॉनमी को ना इंटायरली पढ़ो, हर डिफरेंट सेक्टर्स को बड़े ध्यान से पढ़ो, और यहीं से शुरुआत हुई आपके macroeconomics की, और यहीं से शुरुआत होगा आपका पहला macroeconomics का context, that is capitalist country. यहाँ पर क्या होता है कैपिटलिस्ट कंट्री कहाँ, जहाँ पर प्रोडक्शन एक्टिविटीज़ कैपिटलिस्ट एंटरप्राइजेस चलाते हो, यानी कि बहुत सारे एंटरप्रेन्योर हैं जो मेजर डिसीजन से लेकर रिस्क वगैरह को सब कैरी करते हुए उस हिसाब से इकॉनमी को चलाएं। सप्लाई कैपिटल की रन कितना करना है, किस समय कैपिटल कितना बोरो करना है, ये सारे डिसीजन लिए जाते हैं। free economy का कॉन्सेप्ट यहीं से शुरुआत हुई, ठीक ढंग से इम्प्लीमेंट होना शुरू हुआ। हम नेचुरल रिसोर्सेज क्या, जो पार्ट हम कंज्यूम करते हैं रॉ मटेरियल के फॉर्म में, जैसे लैंड का प्लॉट का लैंड है, प्लॉट ऑफ लैंड है, वो आपका क्या है, नेचुरल रिसोर्स है। रॉ मटेरियल क्या है, नेचुरल रिसोर्स है। ये सारी ज़रूरत है। और देखो इंसान का भी, इंसान क्या करेगा, ये सारे आपके इंपॉर्टेंट हैं, ये आपका कैरी करेगा फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन को, लेबर, रेवेन्यू जो आपने अर्न किया एंटरप्रेन्योर ने प्रोडक्शन का पार्ट करने के बाद, और जो रेंट वगैरह देते हो, लेबर को वेजेस देते हो, वो सब आपका। अब एक प्रॉफिट आता है कि प्रॉफिट की डेफिनेशन क्या है economics में, तो जो रेवेन्यू बचता है आपके पास सारा कुछ लेबर की वेजेस वगैरह देने के बाद, सारे खर्चे निपटाने के बाद, जो अर्निंग हुई ना बिजनेसमैन की, एंटरप्रेन्योर की, उसको प्रॉफिट कहते हैं। तो प्रॉफिट मतलब जो प्रोड्यूसर ने नेक्स्ट पीरियड में फिर वो रखता है, नई मशीनरी खरीदता है। प्रॉफिट को ऐसे रख के बैठ नहीं जाना होता। इकॉनमी कहती है इन्वेस्टमेंट पे बिलीव रखो। जैसे सेविंग्स है आपकी पड़ी हुई है बैंक में आइडल, क्या बेवकूफ़ वाली बातें हैं ये। आप उस सेविंग को इन्वेस्ट करो तब वो पैसा बढ़ेगा, वरना वो बैठा रहेगा आइडली। तो यहाँ पर भी जो प्रोड्यूसर होता है वो प्रॉफिट को नेक्स्ट पीरियड में नए मशीनरी और नई चीज़ें खरीदता है ताकि उसका प्रोडक्शन एक्सपेंड कर पाए, उसके जो खर्चे हैं वो प्रोडक्शन की कैपेसिटी बढ़ पाए। इसको कहते हैं इन्वेस्टमेंट एक्सपेंडिचर, समझ रहे हो। फिर उसके बाद capitalist economy क्या, ऐसी इकॉनमी जहाँ पर क्या होता हो, प्राइवेट ओनरशिप हो प्रोडक्शन की, गवर्नमेंट का कोई लेना देना नहीं हो, गवर्नमेंट का कोई इंटरफेरेंस नहीं होता, प्रोडक्शन यहाँ पे सामान बेचने के लिए मार्केट में किया जाए, सेल हो लेबर सर्विसेज की, उसका प्राइस रखा जाए, वेज रेट हो, वेज लेबर हो, और ये सब चीज़ें लगाई जाती हैं यहाँ पर, समझ रहे हो। तो ये सारा कुछ अभी देखो जहाँ जहाँ डिप्रेशन आया वहाँ पर ये सब शुरू हो गया, ठीक है। अब पता है देखो क्या होता है, कैपिटलिस्ट कंट्रीज ने चलो मामला संभाल लिया, अब वो कंट्रीज़ भी हैं जो बहुत अंडर डेवलप्ड हैं, जहाँ पर सबसे ज़्यादा प्रोडक्शन एग्रीकल्चर वगैरह पे उनकी फैमिली पूरी बेस्ड है, वेज लेबर यहाँ पर बहुत कम है, फैमिलीज कंज्यूम करने वाली बहुत सारी है, है ना। मान लो एक फार्मर ही है, उसके घर में चौदह बच्चे हैं, तो कहाँ से कैसे चलाएगा वो अपना खर्चा। तो प्रोडक्शन में अब यहाँ पर मामला एक खुलने लगेगा फर्म्स का, ताकि अब जो एंटरप्रेन्योर है वो कहेगा भाई इनके परिवारों को कैसे चलाएं, चलो जी एक काम करते हैं, एंटरप्रेन्योर जो है उसने फर्म्स खोलनी शुरू कर दी। वो क्या करता है यहाँ पर, हायर करता है वेज को, वेज लेबर्स को, एम्प्लॉय करता है उनको, सर्विस कैपिटल की देता है, लैंड की देता है, और उसका मोटिव यही है कि प्रोडक्शन गुड्स एंड सर्विसेज को ज़्यादा से ज़्यादा बढ़ाया जाए और अर्न किया जाए प्रॉफिट, और जो भी उसका बनता है लेबर का वो पैसा उसको वेज लेबर के फॉर्म में दिया जाए। तो डेवलप्ड एंड डेवलपिंग कंट्रीज़ दोनों को समझ आ गया, एक ऐसा इंस्टीट्यूशन चाहिए जो ये सारी चीज़ों के साथ जस्टिस कर पाए, टैक्सेस कहाँ इम्पोज करने हैं, कितना पैसा खर्च करना है। अब इन्होंने कन्वीनियंट फॉर्म में उसको बोल दिया, स्टेट ना बोल के सरकार, गवर्नमेंट। तो apart from firms and government एक सेक्टर होता है हाउस होल्ड। हाउस होल्ड सेक्टर क्या, वो इंडिविजुअल जो डिसीजन ले रहा है कि उसको कितना कंज्यूम करना है, कितना उसको जॉइंटली कंज्यूम करना है और कितना क्या घर में क्या क्या लेकर आना है, कितनी सैलरी है उस हिसाब से उसको कैसे करना है। यानी कि हमारे पास अब तीन सेक्टर हो गए हैं, एक हाउस होल्ड सेक्टर हो गया, एक आपका गवर्नमेंट सेक्टर हो गया, एक आपका फर्म्स हो गए। और इन दोनों के बीच में देखो, लाइक ऐसा समझो आप, ये फर्म्स हैं, यहाँ पर आपका गवर्नमेंट सेक्टर है, यहाँ पर आपका हाउस होल्ड सेक्टर है। ये आपस में अब रन करेंगे इकॉनमी को पूरी तरह से। बात समझ रहे हो? तो यहाँ तक आपको बात पकड़ में आ गई। आगे चलते हैं। अब देखो, इसी में एक एक्सटर्नल सेक्टर बाद में क्रिएट हुआ, क्योंकि अब लोगों को लगने लगा यार डोमेस्टिकली तो हमारे पास सब कुछ मौजूद ही नहीं है। हर चीज़ के पीछे देखो राज होते हैं। जब हमें महसूस हुआ यार हम ना सफिशेंट नहीं है, हर तरह से हम सफिशेंट नहीं है, हमें रिसोर्सेज को ट्रेड भी करना चाहिए। कुछ मसाले हैं जो इंडिया से बाहर जाएंगे, कुछ हमें रॉ मटेरियल बाहर का लेना पड़ेगा। तो हमें लगा एक्सटर्नल सेक्टर को फोर्थ सेक्टर बनाकर हम काम करते हैं। तो यहीं से कॉन्सेप्ट शुरू हुआ एक्सपोर्ट और इम्पोर्ट का। इम्पोर्ट को हम एक्स से यूनिट करते हैं, कहाँ पर एक्सपोर्ट को, और इम्पोर्ट को हम एम लिखते हैं, ध्यान रखना। तो एक्सपोर्ट का मतलब क्या, जब आप डोमेस्टिक कंट्री बाहर बेचे गुड्स को, और जब इकॉनमी में कुछ गुड्स खरीदे जा रहे हैं बाहर से तो उसको इम्पोर्ट कहा जा रहा है। ये सारा का सारा कॉन्सेप्ट क्या है आपका macroeconomics का। समझ गए बात को, डिटेल समझ गए, बेसिक चीज़ें समझ में आ गई। आज इतना ही समझो, कल हम चलेंगे नए टॉपिक पे जिसमें हम नेशनल इनकम पढ़ेंगे, और उसके लिए क्लास आपको ज़रूर अटेंड करनी पड़ेगी ताकि आपका दिमाग खुल जाए, सारे टर्म्स आपको समझ आ जाए पूरी तरह से। Don't underestimate the capacity of NCERTs, ठीक है। So guys, thank you so much for listening. Do like, share and subscribe to PM Paathshaala. Have a nice day to all.